तो आज हम सभी पढ़ने वाले हैं Compacting factor test, जो क्या मेजर करता है, वर्केबिलिटी को मेजर करता है, ठीक है, वर्केबिलिटी को मेजर करता है। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वर्केबिलिटी है, उसको मेजर करने वा-, करने के लिए ये एक प्रैक्टिकल है। इसके प्रीवियस मैंने स्लम्प टेस्ट ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि स्लम्प टेस्ट किस तरीके से प्रैक्टिकल परफॉर्म किया जाता है। यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ Compacting factor test किस प्रकार से इसको परफॉर्म किया जाता है, ठीक है, कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। और इस प्रैक्टिकल में क्या-क्या चीज़ें आपको जानने योग्य है, वो है इसका एम पहले तो पता रहना चाहिए, ठीक है, इसके प्रिंसिपल पता होना चाहिए, एपरेटस कौन-कौन से यूज करने वाले हैं, प्रोसीजर क्या है और रिजल्ट क्या आएगा, ठीक है। ये तीन पॉइंट को आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है, ये तीन पॉइंट को ध्यान में रखने हैं। अभी आगे के पॉइंट मैं बताते जाता हूँ। आगे पॉइंट क्या है, Compacting factor test एम क्या है, वो चीज़ें आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं, ठीक है। Compacting factor test का एम क्या है, एम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर दिया हुआ है to measure the degree of compaction. ये कंपैक्शन की डिग्री बताता है कि सपोज that जब हम प्लेसिंग करते हैं ना तो कितना ऑटोमेटिक अपने आप कंपैक्ट हो जाता है। यहाँ पर ये पॉइंट बता, बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, कि जैसे कि हम बीम कास्ट कर रहे हैं या स्लैब कास्ट कर रहे हैं तो हम प्लेसिंग कर देते हैं, ठीक है, किसी हाइट से हम उसको ड्रॉप उस पर कर देते हैं कंक्रीट को, तो बिना मतलब कोई कंपैक्टिंग टूल्स यूज किए वो कितना अपने आप कंपैक्ट हो जाता है, वो डिग्री ऑफ कंपैक्शन बताता है। क्या बताता है? डिग्री ऑफ कंपैक्शन बताता है। और वो किसके बेस पे होता है डिपेंड, उसकी वर्केबिलिटी के ऊपर ही डिपेंड होता है कि उसकी वर्केबिलिटी, इसका डिग्री ऑफ कंपैक्शन ही बताएगा कि उसकी वर्केबिलिटी कैसी है। आगे मैं लास्ट में उसका रिजल्ट के बेस पे आपको आइडिया भी दूंगा कि किस प्रकार से कितनी डिग्री ऑफ कंपैक्शन होती है तो उसकी वर्केबिलिटी क्या होती है, वो इसके बेस पे हम डिसाइडेड कर लेते हैं, ठीक है। For the standard amount of work and thus offer a direct and reasonable reliable assessment of workability of concrete. ये वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट का कितना मतलब वो, उसकी वर्केबिलिटी है उस कंक्रीट की, वो चीज़ें इस डिग्री ऑफ कंपैक्शन के बेस पे पता चल जाएगी, ठीक है। अभी यहाँ पर आगे देख सकते हैं प्रिंसिपल, उसके प्रिंसिपल क्या है वो चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं कि उसके प्रिंसिपल क्या है। तो इसके प्रिंसिपल की बात करूँ तो the test require measurement of weight of the partially and fully compacted. इसको दो तरीके से परफॉर्म किया जाता है, एक तो पार्शियली कंपैक्टेड, पार्शियली कंपैक्टेड मतलब बिना कंपैक्ट वाला, ठीक है, या अपने आप जो कंपैक्ट हुआ वो, और एक फुल्ली कंपैक्टेड मतलब जिसको हम कंपैक्ट करते हैं, ठीक है। उन दोनों के रेशियो को, ठीक है, उन दोनों की रेशियो को ही क्या बोला जाता है, डिग्री ऑफ कंपैक्शन बोला जाता है, ठीक है। ये चीजें आगे मैं आपको कैलकुलेट करके भी निकालूंगा। कंपैक्टर फैक्टर के नाम से भी जाना जाता है, उनके रेशियो को कंपैक्टर फैक्टर भी कहा जाता है, ठीक है।
For normal range of concrete the compacting factor between, देखो नॉर्मल रेंज जो होता है Compacting फैक्टर का ये इसके बीच में ही आता है, ठीक है। ये वैल्यू है Compacting फैक्टर का, परसेंटेज नहीं है। परसेंटेज में क्या करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लीकेशन कर दो इस वैल्यू का तो आपको परसेंटेज में भी निकल जाएगा। बाकी ये वैल्यू है जीरो पॉइंट एट से लेके जीरो पॉइंट नाइन टू तक नॉर्मल इसका रेंज होता है। इस नॉर्मल रेंज में हम यूज करते हैं और उसको फाइंड आउट करते हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो ये प्रिंसिपल थे। उसके बाद से Compacting फैक्टर टेस्ट करने के लिए जो टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, यहाँ पे आप टूल्स देख सकते हैं, ठीक है। टूल्स आपके सामने है। Compacting factor test perform करने के लिए जो एपरेटस यूज किए जाते हैं वो कौन-कौन से हैं। देखो ट्रॉवेल्स होता है जिससे हम ट्रॉवेल्स मतलब जिसे हम मिक्स करते हैं, कंक्रीट को मिक्स करने के लिए तो ट्रॉवेल्स चाहिए ना, तो वो ट्रॉवेल्स है, ठीक है। यहाँ पर वो फिगर नहीं दिखाया है, ठीक है। ये जो आपके सामने, ये जो फिगर आपके सामने रखा हुआ है ना, ये आपने कंक्रीटिंग के जो कंक्रीट की लैब है उसमें आपने ये देखा होगा। इसको compacting factor compaction factor apparatus भी बोलते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रहनी चाहिए कि इसकी हेल्प से हम Compacting फैक्टर टेस्ट परफॉर्म करते हैं। हैंड स्कूप की जरूरत है जो 15.2 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। 15.2 सेंटीमीटर आप अंदाजा लगा सकते हैं, जो आपकी स्मॉल साइज की जो स्केल होती है ना, वो इसकी साइज होती है। स्मॉल साइज की आपने स्केल देखा होगा, 15.2 सेंटीमीटर उतना लॉन्ग हैंड स्कूप चाहिए, ठीक है। फिर रॉड, स्टील रॉड, जो कंपैक्टिंग करने के लिए स्टील रॉड की जरूरत है। हालांकि कहाँ कंपैक्टिंग करेंगे वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। कंपैक्टिंग करने के लिए ये जो स्टील रॉड, जिसको टैंपिंग रॉड भी बोला जाता है, जिसका आप देख सकते हैं डायमीटर जो है वो 1.6 सेंटीमीटर है और वो लॉन्ग जो, वो जो रॉड है स्टील रॉड, वो 61 सेंटीमीटर लॉन्ग है। ये चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। और बैलेंस, बैलेंस करने के लिए, वेट करने के लिए बैलेंस इक्विपमेंट की जरूरत पड़ती है। तो ये एपरेटस की जरूरत पड़ती है और ये जो इक्विपमेंट है इसकी जरूरत पड़ती है। Compacting factor test find out करने का ये इक्विपमेंट है जिसका नाम है कॉम्पैक्शन फैक्टर इक्विपमेंट बोल सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको आइडिया मिल गई होंगी। आगे मैं उसका प्रोसीजर आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से प्रोसीजर करते हैं। सबसे पहले तो मैं इस फिगर में ही आपको डोने इंडिकेट करके या आ, मतलब इसको मैं कैसे परफॉर्म करते हैं वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर पहले बता देता हूँ, ठीक है। और यहीं पर बता देता हूँ जो प्रोसीजर बोलेगा आगे वो चीज़ें मैं आपको डिटेल में कैसे इसको प्रैक्टिकल परफॉर्म करना है वो चीज़ें मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए और उसके बेस पे किस तरीके से ये प्रैक्टिकल परफॉर्म किया जाता है। क्योंकि देखो एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेता है कि Determine compacting factor test to measure workability, इस तरीके से क्वेश्चन आ गया तो फिर बाद में आप कैसे लिखोगे वो चीज़ें मैं बता देता हूँ। एक बार अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना तो आप अपनी लैंग्वेज में उसको प्रोसीजर को लिख सकते हो। प्रोसीजर याद करने जाओगे दो दिन में चार दिन में भूल जाएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट याद रहेगा तो आप अपनी लैंग्वेज में उसको कॉन्सेप्ट को लिख सकते हो। तो किस प्रकार से ये प्रैक्टिकल परफॉर्म होता है वो चीज़ें मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। ये थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ मैं इसको। ओके, मैं ये, ये आपका टूल्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। ये टूल्स के बेस पे ही मैं बता रहा हूँ कि आपको आइडिया मिल जाए, ठीक है, और आप उसके अकॉर्डिंग वर्क भी कर सके। जैसे ये ऊपर वाला आप देख रहे हैं ना, ऊपर, ये ऊपर आपका जो आ, इसको हॉपर बोला जाता है, अपर हॉपर और इसको लोअर हॉपर बोला जाता है, ठीक है। अपर हॉपर और लोअर हॉपर, इसका डायमेंशंस यहाँ पे नहीं दिया हुआ, मैं डायमेंशंस भी आ, बता दूंगा बाद में कि इसका अपर हॉपर होता है, लोअर हॉपर होता है और नीचे आपको सिलेंड्रिकल शेप में दिख रहा होगा, ठीक है। ये तीन चीजें होती हैं। सबसे पहले क्या किया जाता है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट समझने वाले पॉइंट है। जैसे आप स्लम्प कोन किए थे उसी प्रकार से सबसे पहले तो आप मटेरियल बना लोगे। मटेरियल मतलब कंक्रीट आप प्रिपेयर कर लोगे। एम ट्वेंटी ग्रेड का अगर कंक्रीट है तो एम ट्वेंटी ग्रेड के हिसाब से आपको जितना आ, कितना सीमेंट लेना है, इसके कैलकुलेशन के हिसाब से आपने क्या करना है, ये कैलकुलेशन के हिसाब से आपने क्वांटिटी उसकी निकाल लेनी है कितना सीमेंट है। और मैक्सिमम ट्राई करना है ना, ध्यान से समझना, मैक्सिमम ट्राई करना है कि इसके डबल जितना क्वांटिटी का, इसके डबल जितना क्वांटिटी का आपने मटेरियल तैयार करना है। जो ऊपर अपर है, हॉपर है, उसके डबल जितना आप क्वांटिटी का कंक्रीट तैयार करेंगे। और कंक्रीट जैसे ही तैयार होता है उसको प्रॉपर तरीके से मिक्सिंग करने के बाद इसको इसमें हमने क्या कर देना है, फिल कर देना है। ये जो अपर हॉपर है इसमें प्रॉपर तरीके से एकदम फिल कर देना है। क्या करना है, इसके अंदर कंक्रीट को, और ये नीचे जो है ना इसका, इसके ये नीचे ये बंद रहता है, ठीक है। इसके नीचे आ, ये टूल्स लगे रहते हैं जो इसको बंद कर देता है, ठीक है। और उसके आ, फिर बाद में साइड में करते हैं तो वो खुल जाता है, ठीक है। नीचे ये मतलब ये ऑप्शन रहता है कि नीचे इसको ओपन कर दें तो ऊपर का जो मटेरियल है वो नीचे की तरफ आने लग जाएगा। तो सबसे पहले नीचे ये बंद रहेगा, ये जो रेड कलर का मैंने यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है, ये बंद रहेगा। और ऊपर की तरफ हम क्या करेंगे, फटाफट कंक्रीट को फिल कर देंगे, इसके एकदम अपर लेवल तक उसको फिल कर देंगे। जैसे फिल होता है ना, ध्यान से समझ, जैसे फिल होता है तो इसके बॉटम में जो बंद क्लोज है उसको हमें ओपन कर देना है। ये दूसरे वाले जो होपर है, ये इसके बॉटम में जो होपर है ना, इस वाले होपर में फटाफट वो मटेरियल क्या हो जाता है, आ जाता है। जैसे ही मटेरियल उसके ऊपर आ जाता है तो इसके जो नीचे जो क्लोज है उसको हमने ओपन कर देना है और उसका मटेरियल कहाँ पे आ जाता है, इस सिलेंडर में आ जाता है। ध्यान से समझना, इस सिलेंडर में क्या हो जाता है, गिर जाता है, ठीक है। सिलेंडर में गिर जाता है तो अब गिरेगा तो जैसे इस प्रकार का आपका सिलेंडर है, ध्यान से समझना, इस प्रकार का सिलेंडर है तो इसके अंदर कंक्रीट फील होगा तो ये ऊपर तक भी आ जाता है, ऐसे कंक्रीट उसके ऊपर तक भी आ जाता है ऐसे। तो आपने लेवल कर लेना है, ये ऊपर का जो मटेरियल होगा इसको हटा देना है और इसके इसके जो अंदर तक जितना भी भरा हुआ है वो इसको प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है और इसका वेट मेजरमेंट कर लेना है। इतना पॉइंट समझ में आ गया होगा कि ये जो नीचे का सिलेंडर है इसमें जब कंक्रीट फिल हो जाता है तो इसका वेट मेजरमेंट कर लेंगे और वेट जो आएगा, पहले नंबर तो पहले ये सिलेंडर का वेट पहले से मेजरमेंट कर लेना, इसको बोलेंगे एम्प्टी, ठीक है, एम्प्टी सिलेंडर का, एम्प्टी सिलेंडर का वेट है, ठीक है, डब्ल्यू वन। और जब कंक्रीट फिल हो जाएगा, जैसे अभी मैंने बताया, उसको डब्ल्यू टू ले लेने का, ठीक है। डब्ल्यू टू मतलब empty cylinder plus empty cylinder मतलब डब्ल्यू वन तो आएगा ही, प्लस उसके साथ साथ कंक्रीट भी आ जाएगा, इसमें आ जाएगा कंक्रीट, ये कंक्रीट आ जाएगा, डब्ल्यू टू हो जाएगा। फिर दूसरा उसमें क्या करना है, ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या करना है, वो चीजें यहाँ पर साइड में मैं बता देता हूँ। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ये जो सिलेंडर आपके पास है, ये जो सिलेंडर है, ये जो सिलेंडर है, ये सिलेंडर को आपने क्या कर देना है, ओपन खाली इसको लेना है, ठीक है, जिसका वेट आपको डब्ल्यू वन पता है, इसको अंदर से पूरा सफा साफ कर देना है कि इसमें वो मॉइस्चर ना रहे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, इसमें आपको कंक्रीट को फील करना है। अब कंक्रीट को इसमें ये वाले कॉम्पैक्टिंग टूल्स को हटा दो, अब ये अलग से सिलेंडर लेना, ये मूवेबल होता है, निकल सकता है, सिलेंडर निकल सकता है, ठीक है। बाकी ये दोनों मूवेबल नहीं होते, निकाल नहीं सकते, ठीक है। ये चीजें याद रखना कि ये दोनों ओपर जो होपर है इसको आप उसमें जो टूल्स है उसमें से निकाल नहीं सकते, लेकिन सिलेंडर को आप मतलब निकाल सकते हैं। तो ये सिलेंडर को निकाल लेना है और इसमें क्या कर देना है आपको, कंक्रीट को फील करना है, लेकिन फोर लेयर में फील करना है। पहला लेयर आपने फील किया कंक्रीट, वन मिनट, यहाँ पे इरेजर चालू है, ठीक है, और मैं ले लेता हूँ। हम्म। सबसे पहले क्या करना है कि एक लेयर आपने फील करना है। देखिए ये कंक्रीट फील किया और इसके बाद 25 टाइम्स टैंपिंग रॉड, जो स्टील रॉड है उसे टैंपिंग करना है। कितने बार, 25 टाइम्स इसको टैंपिंग करोगे। फिर बाद में दूसरा लेयर आप फिल करोगे, फिर 25 टाइम्स टैंपिंग करोगे, फिर ये तीसरा लेयर फिल किए, 25 टाइम्स टैंपिंग किए, फिर ये चौथा लेयर, चौथा लेयर इसमें एकदम ऊपर की तरफ फिल कर दोगे, 25 टाइम्स टैंपिंग कर दोगे और इसके एकदम लेवल तक, इसके ऊपर के लेवल तक आपने कंक्रीट को फिल कर देना है, ठीक है। और फिर उसके बाद इसका वेट मेजरमेंट करोगे, इसका वेट मेजरमेंट करोगे तो इस टाइम पे जो इसका वेट आएगा वो क्या आएगा, वो चीजें मैं बता देता हूँ। उस टाइम पे जो वेट मेजरमेंट करोगे वो डब्ल्यू थ्री आएगा और डब्ल्यू थ्री में क्या रहेगा, डब्ल्यू वन तो रहेगा प्लस कंक्रीट भी रहेगा। लेकिन ये कंक्रीट कैसा है?
कंपैक्टेड कंक्रीट है, कंपैक्टेड है, ठीक है। ये चीजें आपको पता चल गई कि कंपैक्टेड कंक्रीट है इसके अंदर। तो W1 मिल गया, W2 मिल गया, W3 मिल गया, ठीक है। अब इसमें आपको पहले तो पार्शियली जो कंपैक्टेड था उसका कंक्रीट वेट निकाल लोगे। पार्शियली कैसे निकालोगे, जो W2 है उसमें से W1 minus कर दो तो आपको पार्शियली मिल गया। W3 में भी W1 minus कर दोगे तो जो फुली कंपैक्टेड है, जो फुली कंपैक्टेड है उसका वेट मिल जाएगा। इतना पता चल गया। और जब वेट मिल जाता है तो अब क्या करना होता है, ये चीजें यहाँ पर आपको देखो, ये प्रोसीजर जो मैंने बताया वही चीज है यहाँ पर, ये प्रोसीजर। अब यहाँ पे देखो, ये Compacting factor निकालने के लिए ये फॉर्मूला है, यहाँ पर, यहाँ पे फॉर्मूला आप देख सकते हो, ठीक है। ये फॉर्मूला आप देखिए, इस फॉर्मूले को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यही बोला है, ठीक है। Compacting factor में क्या बोला है, weight of partially compacted concrete, जो आपने होपर के रास्ते से आया हुआ है सिलेंडर में, उसका वेट मेजरमेंट किए और वो आया empty cylinder plus full partially compacted का आया था, तो उसमें एम्प्टी सिलेंडर का वेट माइनस कर दोगे तो आपको पार्शियली जो है कंपैक्टेड कंक्रीट है उसका आपका वेट मिल जाएगा। और W3 जो हमने निकाला है, जिसमें हमने कंपैक्ट करके सिलेंडर को लिया था, उसमें से एम्प्टी वाले का वेट माइनस कर दोगे तो आपको फुल्ली मिल जाएगा। देखो नीचे है, इन्हीं के रेशियो को ही बोला जाता है Compacting factor, ठीक है। Compacting factor उन्हीं के रेशियो को आ, लेकर किया जाता है और इसके बेस से हमें क्या मिल जाता है, एरिया मिल, सॉरी इसके बेस पे इसकी वैल्यू मिल जाती है, Compacting factor की वैल्यू हमें फाइंड आउट हो जाती है, ठीक है। आगे मैं ऊपर आपको प्रोसीजर भी पढ़ के बता देता हूँ, वही चीज बोला है यहाँ पर, आप प्रोसीजर भी देख सकते हैं। यहाँ पे प्रोसीजर में क्या बोला है देखिए, पहला पॉइंट का प्रोसीजर क्या बोल रहा है, ये पहला पॉइंट का ये प्रोसीजर देखोगे तो क्या बोला है, ensure the apparatus and associate equipment are clean before test and free from hardened concrete and superfluous water, ठीक है, ये चीजें पॉइंट बोला है। दूसरा क्या बोला है कि weigh the bottom cylinder to nearest ten gram, ठीक है, सॉरी uh, जो नियरेस्ट अप्रोक्सीमेट ये जो वेलिंग मशीन का बताया कि उसमें टेन ग्राम तक मतलब एक्यूरेसी हो, ऐसे वेलिंग मशीन में क्या करना है, जो बॉटम में जो सिलेंडर रखा है उसका एम्प्टी वेट पहले निकाल देना, जो डब्ल्यू वन मैंने आपको बताया था, और फिर बाद में उसको cover it up with a pair of floats. मैं ये पढ़ के बताऊंगा, इसमें बहुत सारे वर्ड का कंफ्यूजन होगा, इससे बेटर है कि जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया है वही चीज यहाँ पे सेम लिखा हुआ है, ज्यादा इसको पढ़ के बताने से बेटर है। अब यहाँ पर रिजल्ट उसका देखिए, रिजल्ट के बेस पे आपको देखिए इसमें स्लम्प वैल्यू भी है, Compacting factor भी वैल्यू है, वर्केबिलिटी भी है और उसका यूजेस भी है। तो मैं Compacting factor जो रिजल्ट मैंने निकाला है उसके बेस पे देखो जो वैल्यू आएगी, अगर मान लो उसकी वैल्यू इतने के पास आती है 0.78, इसका मतलब उसकी स्लम्प वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगी, स्लम्प वैल्यू जीरो पॉइंट जीरो से लेकर point twenty sorry twenty five M M तक होगी। ये एम एम है, देखिए ऊपर लिखा है स्लम्प का एम एम में लिखा हुआ है, ठीक है।
और उसकी वर्केबिलिटी क्या होगी, वेरी लो होगी। तो ये चीजें आप यहाँ से Compacting factor जब वैल्यू निकालोगे तो आपको पता चलेगा कि अगर उसकी Compacting factor वैल्यू अगर 0.78 जितनी है, 0.78 जितनी अगर आ रही है, ठीक है, तो वो क्या होगा, उसकी वर्केबिलिटी वेरी लो होगी और उसका स्लम्प वैल्यू अप्रोक्सीमेट 0 से लेकर 25 mm के बीच में आएगा। और उस कंक्रीट को कहाँ पे, ऐसे अगर कंक्रीट को यूज करना है तो कहाँ पे करते हैं, रोड पेमेंट में करते हैं। रोड जब आरसीसी रोड बनानी होती है, ठीक है, रिपेयर वर्क करना होता है, तो वहाँ पर इस टाइप के कंक्रीट, इस टाइप की वर्केबिलिटी वाली कंक्रीट को हमें यूज करना होता है। ये चीजें भी आपको आइडिया मिल गई होगी। 0.25 अगर Compacting factor आ रहा है, ठीक है, कई बार ये परसेंटेज में लिखा होता है, तो परसेंटेज में क्या करना है, इसमें 100 का मल्टीप्लीकेशन कर दो, परसेंटेज में आ जाएगा। मतलब ये 0.85 क्या हो जाएगा, 85 परसेंटेज आ रहा है, ठीक है। तो 85 कई बार ये पूछने वाले परसेंटेज में पूछ लेते हैं, कई बार वैल्यू में पूछ लेते हैं, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। Compacting factor test सीधा सीधा हमें बताता है ना कि उसको अगर हम डायरेक्ट प्लेस करते हैं तो अपने आप कितना कंपैक्ट होता है। तो देखो ये 85% अपने आप कंपैक्ट हो जाता है। 100% कंपैक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जो नीडल वाइब्रेटर यूज करना पड़ता है बीम में या कॉलम में, जिसकी वजह से वो फुल्ली कंपैक्ट हो सके, ठीक है। 85% तो अपने आप हो जाता है। जैसे यहाँ फाउंडेशन कंक्रीट के लिए बोला ना, 0.85 अगर Compacting factor वैल्यू आ रही है तो उसको यूज करते हैं फाउंडेशन कंक्रीट के लिए, फाउंडेशन के लिए यूज करते हैं। आप फाउंडेशन के लिए यूज करते हो तो 85% तो अपने जो हम प्लेसिंग करते हैं तो उतने में ही वो कंपैक्ट हो जाता है, लेकिन फुल्ली कंपैक्ट करने के लिए हमें नीडल वाइब्रेटर यूज करते हैं। आप साइड पे देखे होंगे नीडल वाइब्रेटर जो होता है उसका यूज करके उनको कंक्रीट को कंपैक्ट कर दिया जाता है। कंपैक्ट क्यों किया जाता है कि ताकि उसके अंदर के वॉइड्स न रहें, वॉइड्स निकल जाए, एयर वॉइड्स जो रहता है वो निकल जाए, ठीक है, इसलिए किया जाता है। और इसकी स्लम्प वैल्यू अगर देखोगे तो स्लम्प वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, 25 से लेके 50 तक है। जब भी फाउंडेशन की अगर कंक्रीट की अगर डिजाइनिंग करनी होती है तो ध्यान रखना उसकी स्लम्प वैल्यू 25 से 50 तक ही लेकर आपने उसकी डिजाइनिंग भी करनी होती है। जब फिफ्थ चैप्टर या I think मेरे ख्याल से फिफ्थ चैप्टर ही है कंक्रीट मिक्स डिजाइन, जब वो मैं बताऊँगा ना तो वहाँ पे स्लम्प वैल्यू कितना कंसीडर किया जाता है, कितना कंसीडर करके हम उसको डिजाइनिंग करेंगे, वो चीजें मैं वहाँ पर आपको प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करके बताऊँगा, ठीक है। फिर उसके बाद से आप यहाँ पे देख सकते हो उसकी वर्केबिलिटी क्या होती है, लो होती है। ये सब चीजें जुड़ी हुई हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। अगर ऐसा बोल भी देता है, कई सारे चीजें ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि Compacting factor अगर मान लो कि 0.85 है तो उसकी वर्केबिलिटी क्या होगी, लो होगी। उसकी स्लम्प वैल्यू कितनी होगी, 25 से लेके 80 तक होगी उस कंक्रीट की। हाँ, उसी जो कंक्रीट में वाटर कंटेंट आपने डाल के बनाया है उसी कंक्रीट को अगर स्लम्प टेस्ट किया जाए ना तो आपका ये 25 से लेके 50 mm तक आएगा उसकी स्लम्प वैल्यू। ये चीजें मैं बताना चाहता हूँ। और इसका यूज कहाँ पे होगा, फाउंडेशन वर्क में होगा, ठीक है, फाउंडेशन वर्क में होगा। अब मान लीजिए इसकी वैल्यू देखिए 0.92 आ गई।
0.92 अगर Compacting factor की वैल्यू आ रही है, मतलब 92 परसेंट अगर Compacting factor आ रही है तो उसकी स्लम्प वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगी, 25 से लेके 100 तक होगी, ठीक है। ये बताना इस ये सब कुछ जुड़ा हुआ किससे मालूम है, वाटर कंटेंट से जुड़ा हुआ। वाटर कंटेंट हम कितना ऐड करते हैं उसके बेस पे ही ये आता है, ठीक है। सब कुछ जुड़ा है वाटर कंटेंट के बेस पे। वाटर कंटेंट हम उसमें ज्यादा बढ़ाते जाते हैं, उसकी Compacting factor देखो वैल्यू बढ़ती जाती है, उसकी स्लम्प वैल्यू बढ़ती जाती है, उसकी वर्केबिलिटी इंप्रूव होती जाती है, ठीक है। सब कुछ वाटर कंटेंट के ऊपर है। वाटर कितना ऐड करते जाते हो, वाटर कंटेंट बढ़ा रहे हो, वर्केबिलिटी इंप्रूव हो रही है, स्लम्प वैल्यू बढ़ रही है, Compacting factor वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। और उसका यूज कहाँ पे करना है वो चीजें भी आपको इसके सामने दिख रही है। उस अभी यहाँ पे इसकी 0.92 की बात किया मैंने, तो इसकी वर्केबिलिटी क्या है, मीडियम है, ये चीजें भी देख रहे हो, ठीक है। और इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, रेनफोर्स कंक्रीट में किया जाता है। कहाँ पे किया जाता है, रेनफोर्स कंक्रीट में इसका यूज किया जाता है। वहीं अगर 0.95 का अगर देख सकते हो, 0.95, ठीक है, अगर Compacting factor की वैल्यू आ रही है, या तो 95 परसेंट बोल सकते हो Compacting factor, और इसकी स्लम्प वैल्यू कहाँ से कहाँ तक आएगी, 100 से 175 तक आएगी, ठीक है। 100 से 175 स्लम्प वैल्यू उसकी होगी और वो उसकी वर्केबिलिटी क्या होगी, हाई होगी, ठीक है। और ये कहाँ पे किया जाता है, रेनफोर्स कंक्रीट, आरसीसी जो स्ट्रक्चर होता है ना, आरसीसी स्ट्रक्चर। अब आरसीसी स्ट्रक्चर तो ये ऊपर का जो रेनफोर्स कंक्रीट बोला है वो भी है, ठीक है, ये चीजें भी देख सकते हैं। तो हाई रेनफोर्स, जहाँ पे हाईली रेनफोर्स होता है, ठीक है, हाई रेनफोर्स का मतलब देखो, रेनफोर्स का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, रेनफोर्स का मतलब स्टील नहीं होता है। ये बहुत ही, जब आगे आरसीसी पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा रेनफोर्स का मतलब होता है, आप डिक्शनरी में भी ढूंढ लेना, रेनफोर्स का मतलब होता है सशक्तिकरण, उसकी शक्ति को बढ़ा देना। अब कंक्रीट में जो भी आप यूज करने वाले हो उसकी पावर, उसकी जो स्ट्रेंथ है ना, उसको बढ़ाने वाला है, ठीक है। अभी स्टील की जगह पे और भी आने वाले देखो जो आपके कोड है ना, जब सिक्स एम में जब डीआरसीएस पढ़ोगे ना, तो वहां पर आपको रेनफोर्स डीआरसीएस जो है, डिजाइन ऑफ रेनफोर्स स्ट्रक्चर है, तो वहां पर रेनफोर्स में हम स्टील बार यूज करते हैं। लेकिन आप देखोगे जो उसमें कोड यूज होता है I S four five six two thousand जो कोड यूज होता है, उसको भी मॉडिफाई कर रहे हैं बहुत सारे जो इंजीनियर हैं, सिविल इंजीनियर हैं या बहुत सारे अच्छे जो प्रोफेसर, उसको मॉडिफाई कर रहे हैं। अभी फाइबर रेनफोर्स आने वाला है, ठीक है, उसमें फाइबर यूज करने वाले हैं, और फाइबर ही बहुत ही बेहतरीन मटेरियल है जो हमारी जो उसकी स्ट्रेंथ है ना वो बहुत ज्यादा बढ़ा देता है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम वहां पर दिक्कत ये हो रही है ना, उसका अगर आप लोगों ने जनरल पढ़ा होगा शायद, फाइबर रेनफोर्स का आ, का एक जर्नल है, उसको आप देखना, लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है मालूम है? प्रॉब्लम ये आती है ना कि वो डक्टिलिटी की तरफ, डक्टिलिटी थोड़ी उसकी कम हो जाती है। अब डक्टिलिटी कम होना और ब्रिटल की तरफ आगे बढ़ना, इसका मतलब है कि वो जो अगर मान लीजिए कि जिस लोड पर्पज के लिए मैंने बनाया है कि इतना लोड ये कैरी कर लेगा, ठीक है, लेकिन फ्यूचर में मान लीजिए कि उसका लोड बढ़ गया, उसका प्रेशर बढ़ गया, अगर प्रेशर बढ़ गया तो वो बहुत जल्द, मतलब वो हमें चांस नहीं देगा, ठीक है, वो हमें बचने के लिए चांस नहीं देगा। ब्रिटल मटेरियल ऐसा ही होता है, हमें बचने के लिए चांस नहीं देगा, वो तुरंत ब्रेक डाउन हो जाएगा और हमारे लिए काफी ज्यादा रिस्की हो सकता है। ये थोड़ी सी उसमें प्रॉब्लम है, लेकिन उसके लिए भी रिसर्च जारी है कि किस प्रकार से उसको इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, कैसे उसके अंदर मतलब और क्या मॉडिफिकेशन लाएँ कि जिसके अंदर मतलब अगर फाइबर, हालाँकि फाइबर की अगर बात करूँ तो फाइबर स्टील के कंपैरिजन में सस्ता भी है, ठीक है, बट किस तरीके से हम उसको यूज में लाएँगे उसके ऊपर रिसर्च चल रहा है और बहुत ही जल्दी वो चीज़ें भी आ जाएँगी, तब आपके जो स्टील यूज होते हैं ये कम में भी हो सकते हैं, ठीक है। वो कंपैरिजन चल रहा है। हमारा मेन पर्पज क्या होता है, देखो कोई भी हम स्ट्रक्चर बनाते हैं ना तो हम मेन पर्पज होता है कि वो इकोनॉमिकली हो, पहले नंबर तो इकोनॉमिकली हो, और दूसरा नंबर इकोनॉमिकली तो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ मुझे स्ट्रेंथ भी तो प्रोवाइड करना है, बेटर स्ट्रेंथ भी होनी चाहिए और इकोनॉमिकली होती है। अब इकोनॉमिकली होती क्या है वो चीजें मैं आपको बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिकली किसको बोला जाता है वो चीजें मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझा दूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए इकोनॉमिकली का मतलब क्या है। ये चीजें अगर आपके दिमाग में है ना तो आप समझोगे कि बहुत सारे क्वेश्चन में आ जाता है कि इकोनॉमिकली होना चाहिए, लेकिन इकोनॉमिकली है क्या, वो चीजें मैं यहाँ पे बता दूँ, इसके बेस पे आप जान सकते हो। इकोनॉमिकली का मतलब ये होता है, ये चीजें ध्यान देना, ठीक है, स्ट्रेंथ अपॉन स्ट्रेंथ अपॉन होता है वेट होता है, ये होता है स्ट्रेंथ अपॉन वेट होता है, ठीक है। जो आप स्ट्रक्चर बना रहे हो ना वो इकोनॉमिकली का ये डेफिनेशन बताता है इकोनॉमिकली का, ये चीजें ध्यान रखना। इकोनॉमिकली उसी को बोला जाएगा कि अभी देखो इकोनॉमिक ज्यादा इकोनॉमिक बढ़ेगा कब, जब उसका स्ट्रेंथ बढ़ेगा या तो वेट कम होगा, ठीक है। वेट कम करना मतलब, वेट कम करना मतलब मटेरियल कम यूज करना, स्ट्रेंथ बढ़ाना मतलब स्ट्रेंथ बढ़ना चाहिए, वेट कम होना चाहिए, तब इकोनॉमिकली हमारा बढ़ेगा, ठीक है, तब हमारा इकोनॉमिकली क्या होगा, बढ़ेगा।
तब हमारा इकोनॉमी की क्या होगा, बढ़ेगा। अदरवाइज क्या होगा, अगर मान लीजिए कि स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन वेट भी बढ़ रहा है, वेट बढ़ रहा है तो अप्रोक्सीमेट अगर वेट के कंपैरिजन में स्ट्रेंथ काफी ज्यादा बढ़ रहा है तब तो इकोनॉमिकली ठीक है बढ़ेगा, अदरवाइज क्या होगा, इकोनॉमिकली डाउन भी हो सकता है। इकोनॉमिक डाउन मतलब आपके पैसे ज्यादा यूज हो सकते हैं, आपकी मनी जो है वो बहुत ज्यादा पैसे खर्च हो सकते हैं। ये चीजें यहाँ पे समझाना चाहता है, ठीक है। तो ये चीजें अगर आपको आइडिया है तो आप बेहतर तरीके से इसको समझ भी सकते हैं, आइडिया भी आपको मिल सकता है और इससे लेकर आप बहुत सारे पॉइंटों को क्लैरिफाई भी कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों को आप जान भी सकते हैं। तो ये CompactingFactor से रिलेटेड पॉइंट थे जो आपको मुझे बताना था। आपको आशा करता हूँ आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है।